पाकिस्तानी कप्तान Sarfaraz अहमद का चार साल के बाद क्रिकेट के मैदान पर शानदार कमबैक। उसी के साथ में पांच दिनों का एक ऐसा टेस्ट मुकाबला जिसमें बने 1400 से ज्यादा रन, आठ अर्धशतक, तीन शतक और मुकाबले का आखिरी नतीजा ये रहा कि पाकिस्तान को चार ओवर में जीत के लिए चाहिए थे पंद्रह रन, न्यूजीलैंड को जीत के लिए चाहिए था मात्र एक विकेट। वहां से खराब लाइट के कारण ड्रॉ के रिजल्ट में खत्म हुआ है टेस्ट क्रिकेट के इतिहास का एक सबसे रोमांचक मुकाबला। किस तरह से ये मुकाबला गया, क्या इस मुकाबले की बड़ी बातें रही हैं, वो आपको बताएंगे इस वीडियो में। अंत तक बने रहिएगा हमारे साथ। हम सब बखूबी जानते हैं पाकिस्तान क्रिकेट का बीता साल टेस्ट क्रिकेट में कुछ खास नहीं गया, जहां पाकिस्तान ने अपने ही घर पर सभी मुकाबले टेस्ट के हारे और साथ ही में वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की दौड़ से भी पाकिस्तान बाहर हो गया। लेकिन दूसरी तरफ से साल 2023 का आगाज भी पाकिस्तान के लिए कुछ ज्यादा खास नहीं हुआ है, क्योंकि न्यूजीलैंड के सामने कराची में खेला जा रहा था श्रृंखला का दूसरा मुकाबला और यह मुकाबला भी पाकिस्तान जीत नहीं पाया क्योंकि मुकाबले का नतीजा ड्रॉ पर रहा है। हालांकि पाकिस्तान ने लड़ाई खूब की, जहां चौथी पारी में पाकिस्तान को जीत के लिए चाहिए थे 319 रन, वहां पर पाकिस्तान 304 रन बना पाया, जिस चौथी पारी में Sarfaraz अहमद ने अपने कमबैक के बाद चौथा शतक जड़ते हुए 118 रनों की पारी खेली। जब Sarfaraz अहमद का शतक मुकम्मल हुआ तो उनकी सेलिब्रेशन जरूर देखने लायक थी, लेकिन इस पांच दिनों के टेस्ट मुकाबले की सबसे बड़ी बात यह रही कि पांच दिनों के अंदर 1400 से भी ज्यादा रन बने हैं, जो बताता है कराची और पाकिस्तान की पिचेस पर बल्लेबाजी बहुत आसान है। बल्लेबाजों के लिए यह पिच स्वर्ग है, जिसके चलते शायद हमने तभी देखा कि इस मुकाबले में आठ आठ अर्धशतक तक लग गए, तीन शतक भी आए, जबकि न्यूजीलैंड ने अपनी दूसरी पारी को डिक्लेयर किया था, उन्होंने पूरा नहीं खेला था। पाकिस्तान भी मुकाबले के अंत तक लड़ता रहा, न्यूजीलैंड ने भी आखिर तक लड़ाई की, जहां चार ओवर में पंद्रह रन पाकिस्तान को चाहिए थे तो न्यूजीलैंड ने भी खेल के आखिरी सत्र में तीन से चार विकेटें लेकर मात्र एक विकेट से इस मुकाबले को चूका है और अंततः ये दो मुकाबलों की श्रृंखला के दोनों ही मुकाबले ड्रॉ रहे। पहला मुकाबला रावलपिंडी का ड्रॉ रहा, जबकि दूसरा मुकाबला कराची के मैदान पर भी उसका भी कोई नतीजा नहीं आया है। श्रृंखला का पहला टेस्ट मुकाबला जो कराची में खेला गया था, दूसरा मुकाबला भी कराची में खेला गया और दोनों ही मुकाबलों का कोई भी निर्णय नहीं आया, जिसके चलते अंततः ये श्रृंखला दो मुकाबलों की शून्य शून्य पर रही, लेकिन रनों का भंडारा लगा है, जिसके चलते हमने देखा है ये मुकाबला पूरे रोमांच पे आखिरी दिन पे गया। क्या कुछ आपका कहना है इस रोमांचक टेस्ट मुकाबले के बारे में? दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।